आजहादी के इन पचातर सालों ने जूडिशरी और एक्जूटिव दोनों के ही रोल्स और डिस्पांसिबिलिटीज को निरंतर स्प्रष्ट किया है। जहां जब भी जरूरी हुआ देश को दिशा देने के लिए ये रिलेशन लगातार इवॉल्व हुआ है। आज आजहादी के अमरित महोसों में जब देश नए अमरित संकल पर ले रहा है, नए सपने देख रहा है, तो हमें भी भविश्की तरब देखना होगा। 2047 में जब देश अपनी आजहादी के सो साल पूरे करेगा, तब हम देश में कैसी न्याज ववस्ता देखना चाहेंगे। हम किस तरह अपने जुडिसल सिस्टिम को इतना समर्थ बनाएं कि वो 2047 के भारत के अकांख्शाओं को पूरा कर सके, उन पर खरा उतर सके, ये प्रश्ण आज हमारी प्राथ्पिक्ता होना चाहिए। अम्रित काल में हमारा भीजन एक ऐसी न्याज ववस्ता का होना चाहिए, जिसमें न्याज सुलब हो, न्याज परीत हो, और न्याज सब के लिए हो। साथियों, देश में न्याय की देरी को कम करने के लिए सरकार अपने स्तर से हर संभो प्रयास कर रही हैं। जूडिशल स्ट्रेंड को बढ़ाने के लिए प्रयास कर रहे हैं, जूडिशल इंफ्रास्टेक्टर को बहतर करने की कोशिच चल रही हैं, केस मनेजमेंट के लिए ICT के इस्तिमाल के शुरुवाद भी की गई हैं। नागरिकों के अधिकार के लिए, उनके ससक्तिकान के लिए, टेक्नोलोजी एक इंपोर्टन टूल बन चुकी हैं। जूड़ी हिस्सा मानती हैं। कुधार के तौर पर, इकॉर्स प्रोजेक्ट को आज मिशन मोड में इंप्लिमेंट किया जा रहा है। सुप्रिम कॉर्ट, इकमिटी के मारदर्शन में, जूडिशन सिस्टिम में टेक्नोलोजी इंप्रेशन और डिजिटाइजेशन का काम तेजी से आगे बढ़ रहा है। मैं यहां उपस्तित सभी मुख्यमंत्रियों और हाई कोड के सभी चिपजस्टित से भी आगर करूँगा कि इस अभ्यान को विश्यस महत्तों दें, इसे आगे बढ़ाएं। डिजिटल हिनिया के साथ जुडिश्यरी का यह इंटिग्रेशन आज देश के सामान निमानवी के प्रिक्षा भी बन गई है। आप देखिए, आज कुछ साल पहले डिजिटल ट्रांजिक्शन को हमारे देश के लिए असंभाव माना जाता था। लोगों को रखता है, लोग शक करते हैं, अरे यह हमारे देश में कैसे हो सकता है। और यह भी सोचाए दाता है, इसका स्कोप के बल शहरों तक ही सिमित रह सकता है, उससे आगे बढ़ने ही सकता है। लेकिन आज छोटे कस्बों और यहां तक गावों में भी डिजिटल ट्रांजिक्शन आम बात होने लगी है। यह पूरे विश्व में, पिछले साथ जितने डिजिटल ट्रांजिक्शन हुए, उस में से 40% डिजिटल टांजिक्शन भारत में हुए है। सरकार से जुड़ी वो सेवाएं जिन के लिए पहले नागिकों को महिनों आफिसिस के चक्कर काटने पड़ते थे, वो अब मुबाइल पर अवेलिबल हो रही है। ऐसे मैं स्वाभावी चैय जिस नागिकों सेवाएं और सुविधाएं ऑनलाइन उपलप्त हो रही हैं, मुबाइल पर अवेलिबल हो रही है। ऐसे मैं स्वाभावी चैय जिस नागिकों सेवाएं और सुविधाएं ऑनलाइन उपलप्त हो रही हैं, वो न्याय के अधिकार को लेकर भी बैसे ही अपेच्छाएं करेगा। सात्यों, आज जब हम टेकनलोजी और फिचरिस्टिक अप्रोच की बाद कर रहे हैं, तो इसका एक इम्पोर्टन एस्पेक्ट, टेक्ट फ्रेंड़ी हुमन डिसोर्सिज भी है। टेकनलोजी, आज युवाओं के जीवन का स्वाबा भी रिस्सा है। यह हमें सुनिशित करना है कि युवाओं की एक्सपोटाइज, उनकी प्रफेश्चनल स्ट्रेंग कैसे बने है। आज कल कई देशों में लोग उनिवर्सिटीज बहरें। ब्लॉकचेंज, एलेक्ट्रोनिक डिस्क्रिवरी, साइबर सीकूरिटी, रॉबोटिव्स, आर्टिफिशल इंट्रिजिएंस और बाई एथिक जैसे विशेट पढ़ा ही जा रहे है। हमारे देश में भी लीगल एजुकेशन इन इंटरेशन स्टांडर्ट के मताबिक हो, यह हम सत की जिम्मेदारी है। इसके लिए हमें मिलकर प्रयास करने होंगे। साथियों हमारे सास्त्रों में कहा गया है न्याय मुलम सुराजम श्यात। अर्थात किसी भी देश में सुराज का आधार न्याय होता है। इसलिए न्याय जनता से जुड़ा होना चाहिए, जनता की भाषा में होना चाहिए। जब तक न्याय के आधार को सामान ने मान भी नहीं समझता, उसके लिए न्याय और राज्ट के आदेश में बहुत फर्क नहीं होता है। मैं इन दिनों सरकार में एक विशे पे तोड़ा दिमाग खपा रहा हूं। दुनिया के तई देश ऐसे हैं कि जहां कानून बनाते हैं तो एक तो लीगल टर्मिनोलोजी में कानून होता है। लेकिन उसके साथ एक और कानून का रूप भी रखा जाता है। जो लोग भाशा में होता है। सामान्य मानवी की भाशा में होता है।